क्या आपको भी English बोलने में परेशानी होती है? तो कोई बात नहीं, परेशान होने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि मैं हूँ ना आपको बताने के लिए। अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, क्या करोगे इतना स्ट्रेस लेके? स्ट्रेस मत लो, स्ट्रेस होता है, मैं ऐसा नहीं कि स्ट्रेस नहीं होता है, पर स्ट्रेस इतना मत लो आप, स्ट्रेस थोड़ा कम ही लो तो अच्छा है। खुश रहो, खुश रहने की कोशिश करो। English इतनी भी हार्ड नहीं है, सीखना इतना भी हार्ड नहीं है, आप तरीके से सीखोगे तो ज़रूर सीख जाओगे। कुछ टिप्स को आपको फॉलो करना है बस। पहला टिप्स, अगर आप डायरी मेंटेन करते हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मेंटेन करते हो तो मेंटेन करने की कोशिश करो। यानी रात में आप वो चीज़ लिखो, दिन भर में आपने क्या किया, कहाँ गई, क्या किया, खाया, नाश्ता पानी जो भी हो, आप उस चीज़ को English में डायरी में लिखो। डेली रात को डायरी को मेंटेन करो। दूसरा टिप्स, जो कुछ भी आप बोलते हो उसको रिकॉर्ड करो और ख़ुद सुनो उसको कि आपका वॉइस कैसा है, आपका टोन कैसा है, आप कैसा बोल रहे हो, किस तरीके से बोल रहे हैं, आपने जो बोला वो सही है नहीं, या आपने जो बोला वो गलत है, गलत है तो उसको ठीक करके फिर से बोलो। तीसरा, अगर आप किसी की वीडियो देखते हैं, कोई भी English वीडियो देखते हैं, कहीं भी कुछ सीखते हैं तो उसको रटने की ज़रूरत नहीं है। उस चीज़ को आप डेली देखें, जब भी आपको फ्री टाइम मिल रहा है, जब भी आपके पास टाइम है, उस चीज़ को देखें। देखने से क्या होगा, आपको बार बार अगर वो चीज़ देखेंगे आपको याद होगा। याद होगा कहने का मतलब वो आपके माइंड में बैठेगा, आपको पता होगा कि हाँ इसका मतलब क्या है, ये क्या, चाहे वो मेरी वीडियो हो या किसी की भी वीडियो हो, अगर कुछ सीखते हैं आप उससे तो कुछ इस तरीके से सीख सकते हैं। बार बार उस वीडियो को देखें और समझने की कोशिश करें। फोर्थ स्टेप, इसमें क्या करना है, अगर आपकी, आपके पास कोई ऐसा ग्रुप है, फैमिली ग्रुप हो या फ्रेंड्स ग्रुप हो, जहाँ पे आप English में टॉक कर सकते हैं, बात कर सकते हैं English में, तो बात करें वहाँ पे आप, शेयर करें अपने बातों को, इससे पता लगेगा कि हाँ आप क्या बोल रहे हैं। और लास्ट स्टेप ये है कि आप लिखने की कोशिश करें कोई चीज़, जो भी लिखे पेन से ना लिख के, मैं रिकमेंड ऐसा करूँगी कि पेंसिल से लिखें, ताकि आपसे कोई गलती हो तो उसे रब करके आसानी से लिख सके। अगर आप पेन से लिखना चाहें तो आपकी मर्ज़ी है, लिख सकते हैं। लिखने कहने का मतलब आप जो कुछ भी बोलते हैं, समझते हैं, अगर आपके पास टाइम है तो उसे लिख के देखिए कि आ, क्या मैं सही लिख रहा हूँ, लिख रही हूँ, क्या मैंने जो सीखा वो सही है। अगर आपके पास टाइम है तो वो करें।